देखिए ये डिज़ाइन मैंने बनाया है, क्रोशिया का डिज़ाइन है ये। ये बहुत प्यारा डिज़ाइन है बच्चों के लिए। ये बच्चे के ऊपर बहुत सुंदर सा प्यारा सा लगता है ये डिज़ाइन। तो आप बच्चों के लिए अपने बना के और एक बार ट्राई कीजिए, और बहुत ही बनाने में आसान है। और ये मैंने ये तीन कलरों में बनाया है, और कलर आप कोई सा भी कलर यूज कर सकती हैं जो खिलता हुआ कलर हो। और ये मैंने बनाया है ये ये बारीक वाला जो ऊन है ये चार पलाई का ऊन है। हमने चार पलाई के ये ऊन लिया हुआ है जो है। और ये भी चार पलाई का ऊन है, ये जो दिखा रही हूँ सफ़ेद वाले। तो ये सब ऊन ऐसे हैं, बराबर की ऊन लगेगा। ये एक ये जो है ऊन, ये हमने दो पलाई का लगाया हुआ है। तो ये ऐसी एक साइज का ऊन लगेगा इसमें कि कोई मोटा पतला ना हो, तो ये डिज़ाइन सही बनेगा। और मैंने ये आठ नंबर का क्रोशिया से बनाया है। ये आप अगर अपने बच्चों के लिए बना रही है, चार से पाँच साल के बच्चों को, छः साल के बच्चों के लिए, तो इसमें चार सौ ग्राम ऊन लग जाएगा। ये ये पप जो बनाते हैं इनमें थोड़ा सा ऊन ज़्यादा लगता है, तो चार सौ ग्राम ऊन लग जाता है। बड़ों का बनाइए या कार्डिगन भी बना सकते हैं इसका, तो उसमें पाँच सौ ग्राम ऊन लगेगा। ये जो जब ये तीन कलर की ऊन है तो उसी हिसाब से आपको ऊन लेना पड़ेगा। जैसे ये हमने पप बनाया है तो इसमें ज़्यादा लगता है, तो चार सौ ग्राम आप ऊन लेती हैं तो दो सौ ग्राम ये ऊन लीजिए और सौ ग्राम ये ऊन लीजिए। ये और ये इनमें थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। और ये जो कलर बीच में लगा है इसमें बिल्कुल ही कम ऊन लगता है। ये सौ ग्राम से भी कम ऊन लगेगा आप बनाएंगी तो। ये जो हमने ये तीसरा कलर जो लगाया है वो, तो ये ऊन थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा, आप दो सौ ग्राम लीजिए। और ये ये ऊन है, ये दो सौ ग्राम लीजिए। ये अपने हिसाब से ले लीजिए कि कितना हमें बनाना है। ये दूसरा बना के दिखा रही हूँ कि कैसे बनेगा। ये इतना सा बनाया है चैन मैंने। शुरुआत ऐसे हम चैन बना के और इसके बाद ये बना लिया डबल क्रोशिया पूरा। इसके ऊपर अब जो बनाएंगे ये हम अब यहाँ एक दो तीन तीन चैन बना के इधर घूमेंगे पीछे, और ये हम एक एक छोड़ के बनाएंगे। हम डबल क्रोशिया बनाए हैं जैसे, तो ये एक डबल क्रोशिया छोड़ेंगे और दूसरा में बनाएंगे।
फिर एक चैन लेंगे यहाँ पे, फिर हम एक डबल क्रोशिया को छोड़ देंगे और दूसरे में बनाएंगे। फिर एक चैन बनाएंगे बीच में, फिर एक छोड़ेंगे दूसरे में फिर बनाएंगे डबल क्रोशिया, एक चैन बनाएंगे बीच में, ये छोड़ेंगे एक और फिर ये दूसरे वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक चैन बनाएंगे। ये एक एक चैन बनता जाएगा, एक छोड़ के हम दूसरे में डबल क्रोशिया बनाते चले जाएंगे। एक चैन बनाएंगे बीच में, एक छोड़ेंगे और ये दूसरे में डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर एक चैन बना लेंगे, एक छोड़ देंगे, दूसरे में बना लेंगे डबल क्रोशिया, एक चैन बना लेंगे, फिर ये एक छोड़ के दूसरे में डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो ऐसे ये पूरे लाइन हम कंप्लीट कर लेंगे। ऐसे एक एक छोड़ के डबल क्रोशिया और एक एक बीच में चैन लेते हुए हम ये पूरा कंप्लीट कर लेंगे और बीच में एक चैन ले लेंगे, एक दो तीन, और तीन चैन लेके हम अब इधर आएंगे, मुड़ेंगे। तो इधर हम बनाएंगे अब। तो ये जो हमने एक एक छोड़ा है, एक एक में ये चैन बनाया है यहाँ यहाँ, अब हम फिर सब में बनाएंगे डबल क्रोशिया। एक इस डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनेगा, एक यहाँ हमने जहाँ चैन लिया है यहाँ एक डबल क्रोशिया बनेगा इसके ऊपर, फिर यहाँ पे एक डबल क्रोशिया का ऊपर डबल क्रोशिया बनेगा और यहाँ पे जहाँ हमने ये छोड़ा है, चैन लिया है, वहाँ एक डबल क्रोशिया। तो ऐसा ही पूरी लाइन ये कंप्लीट करेंगे हम। तो ये हमने बुन लिया पूरा, आगे तरफ से भी और उल्टे साइड से भी, ये हो गया कंप्लीट। अब इसके बाद हम ये दूसरा कलर लगाएंगे।
अब यहाँ से हम ये कलर लगा लिए दूसरा, तो ये छोड़ के हम एक छोड़ देंगे बीच में का, और ये दूसरा तीसरा में से बनाएंगे हम, फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे, बीच में दो चैन बना लेंगे और फिर इसी में वापस एक और डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर एक दो तीन छोड़ेंगे चौथे वाले में, फिर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और दो चैन बनाएंगे और फिर वापस इसी में एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन छोड़ेंगे, ये चौथे वाले में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और बीच में दो चैन बना के वापस इसी में एक और डबल क्रोशिया बना लेंगे। एक दो तीन, चौथा में बनाएंगे डबल क्रोशिया, दो चैन बनाएंगे, फिर वापस इसमें एक और डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये एक दो तीन छोड़ के चौथे वाले में एक डबल क्रोशिया बनेगा, फिर बीच में दो चैन, फिर इसी में वापस एक और डबल क्रोशिया। देखिए ये ऐसा बनता जाएगा। अब यहाँ पे हम फिर ये एक दो तीन छोड़ेंगे और ये चौथे वाले में एक डबल क्रोशिया, फिर दो चैन और वापस इसी में एक और डबल क्रोशिया। एक दो तीन छोड़ के चौथे वाले में बनाएंगे, दो चैन बना लेंगे और वापस इसी में एक और डबल क्रोशिया बना लेंगे। एक दो तीन, चौथे वाले में बनाएंगे, दो चैन बना के वापस इसी में एक और डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए ये ऐसे बन जाए बन गया है अभी। अब हम इधर दूसरी तरफ से बनाएंगे तो अब यहाँ हम ये धागा फिर से चेंज कर देंगे। हम ये तीसरे कलर वाला धागा लगाएंगे फिर यहाँ से।
देखिए यहाँ से अब हम दूसरे कलर भी बना लिया। अब ये तीसरा कलर बनाएंगे। तीसरा कलर लगा लिया हमने। तो यहाँ से अब यहाँ पे हम ऐसे धागा खींच के लंबा बनाएंगे, पफ बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बार पफ बना के हम एक साथ इसको बंद कर देंगे। और यहाँ पे हम एक और दो, दो चैन लेंगे और फिर हम इसमें बनाएंगे ये पफ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर एक साथ बंद करेंगे हम इनको ऐसे, और एक, दो, दो चैन लेंगे बीच में। फिर इसमें बनाएंगे हम पफ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, और फिर हम एक साथ बंद कर देंगे। एक, दो, दो चैन ले लेंगे बीच में। फिर इसमें आ जाएंगे एक, दो, तीन, तीन, चार, पाँच, फिर एक साथ बंद करना है इसको और दो चैन ले लेने हैं बीच में। अब इसमें बनेगा फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर बंद कर देंगे एक साथ और दो चैन बना लेंगे। अब इसमें बनाएंगे हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, फिर एक साथ बंद करेंगे इसको और दो चैन बना लेंगे। ऐसा ही अब पूरे हम कंप्लीट कर लेंगे बना के। देखिए ये फिर अब यहाँ से हम इसमें बनाएंगे।
यहाँ से अब जो भी है हम इसको दो दो बार एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए हमने तीसरा कलर भी लगा के ये पूरा हमने बना दिया डिजाइन। अब यहाँ से हम दूसरी तरफ आएंगे फिर अब फिर से हम ये वाला सफ़ेद वाला धागा लगा लेंगे। फिर से हम यहाँ से ये सफ़ेद कलर लगा लिया। तो यहाँ ये डबल क्रोशिया दो बना है तो इसके ऊपर डबल क्रोशिया ही बना लेंगे। अब ये जो हमने दो दो चैन बनाया है बीच बीच में, इसके बीच में ये, ये जो दो दो कलर दो दो चैन बनाया है हमने, उन सब में हमें चार चार डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक, दो, तीन, ये चार, एक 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 में हमें चार चार बनाते चले जाना है। फिर ये एक, दो, तीन, चार, चार चार डबल क्रोशिया हम पूरे में कंप्लीट करेंगे बना के। अब फिर अब ये जो है इसमें बना लेंगे चार, एक, दो, तीन, चार। अब हम ये लास्ट में यहाँ पे लास्ट में दो दो डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए ये तैयार हो गया। अब इसके ऊपर जो हमने ये सबसे नीचे बनाया है शुरू में, ये अब यहाँ बना, और इसके बाद जो हमने ये दूसरी लाइन बनाई है, एक एक छोड़ के बनाया है, एक डबल क्रोशिया बनाया छोड़ के दूसरी डबल क्रोशिया में बनाया है, फिर एक छोड़ा है दूसरे में एक डबल क्रोशिया बनाया है। तो इसके ऊपर अब ये वाला बनेगा जो हम एक एक छोड़ के बनाएंगे।
फिर एक चैन बना बना के हम ये एक एक छोड़ छोड़ के ये बनाएंगे। हम एक एक चैन ले लेंगे, फिर एक छोड़ेंगे और दूसरे वाले में बनाएंगे, फिर एक चैन बनाएंगे, एक छोड़ देंगे डबल क्रोशिया और फिर दूसरे में बनाएंगे। और सबके बाद एक एक चैन लेते जाना है। जैसे हम एक डबल क्रोशिया बनाए तो एक चैन ले लेंगे, फिर एक ये छोड़ देंगे, दूसरे बनाएंगे ऐसे और एक चैन बना लेंगे। तो ऐसे ही ये पूरे लाइन ऐसे ही कंप्लीट होगा। देखिए ये वाला बनाया था नीचे, वैसा ये बना दिया। इसके ऊपर ये बना था, ये वाला लाइन वो बना दिया। अब इसके ऊपर जो है ये वाला फिर लाइन बनेगा। हम जहाँ डबल क्रोशिया बनाए हैं वहाँ इसके ऊपर डबल क्रोशिया बनाएंगे और यहाँ पे एक डबल क्रोशिया, फिर यहाँ एक डबल क्रोशिया, फिर यहाँ एक डबल क्रोशिया, ऐसे कंप्लीट करेंगे जैसे यहाँ पे किया है। तो यही आपको रिपीट करना है बार बार और ये डिज़ाइन प्यारा सा बनता जाएगा, खूबसूरत सा। और इसका जो मैंने बड़ा बनाया है वो दिखाया आपको कि ये पूरी डिज़ाइन बन के इस तरह से आएगा, खूबसूरत सा डिज़ाइन, बहुत ही अच्छा लगता है, एकदम फूलों की तरह। दोनों तरफ से इसकी डिज़ाइन सेम लगता है, कहीं से भी आप इस्तेमाल कर लीजिए, इस तरफ से या इस तरफ से, दोनों तरफ से सेम डिज़ाइन आता है इसका बनके। बहुत ही बढ़िया है ये डिज़ाइन। अगर आपको अच्छा लगे मेरा ये डिज़ाइन तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।